हमसे हमेशा जुड़े रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं।
आज़ाद सिंह राठौड़ डॉक्टरेट की मानद उपाधि से सम्मानित। कांग्रेस के युवा नेता और कारगिल द हाइट्स ऑफ ब्रेवरी व बलोचिस्तान द हाइट्स ऑफ ऑपरेशन जैसी चर्चित पुस्तकों के लेखक आज़ाद सिंह राठौड़ को डॉक्टरेट की मानद उपाधि से सम्मानित किया गया। राठौड़ को यह सम्मान गुरुग्राम स्थित वाणिज्य मंत्रालय के Indian Institute of Corporate Affairs परिसर में इंटरनेशनल इंटर्नशिप यूनिवर्सिटी द्वारा आयोजित दीक्षांत समारोह में दिया गया। आज़ाद सिंह को डॉक्टरेट की यह मानद उपाधि उनके अंतर्राष्ट्रीय मामलों, सैन्य व विदेश नीति पर किए गए उनके रचनात्मक लेखक कार्य के लिए दी गई है। राठौड़ के बलोचिस्तान व बलोच लोगों के इतिहास, पाकिस्तान से उनके संघर्ष, उन पर हो रहे अत्याचार व मानवाधिकार हनन पर प्रकाशित शोध पत्रों को काफी सराहा गया है। उनका लेखन शोध की नई संभावनाओं और दिशाओं वाला है। राठौड़ को इस सम्मान मिलने की सूचना पर उनके परिचितों, मित्रों और राजस्थान में उनके गृह नगर बाड़मेर में समर्थकों में खुशी की लहर दौड़ गई व बधाइयां मिलने का सिलसिला शुरू हो गया। इस अवसर पर उन्हें कई अंतर्राष्ट्रीय मामलों के विशेषज्ञों, बलोच संगठनों व मानवाधिकार संगठनों से जुड़े सदस्यों ने भी बधाई व शुभकामनाएं दी। राठौड़ को मानद उपाधि देने वाली आईआईयू विश्व शिक्षा संगठन और अंतर्राष्ट्रीय प्रत्यायन संगठन से मान्यता प्राप्त है। यह संस्थान दुनिया के कई शीर्ष विश्वविद्यालयों और शैक्षणिक संस्थाओं के साथ संबद्ध है। राठौड़ ने इस सम्मान कार्यक्रम में अपने शोध पत्र प्रस्तुत करते हुए बताया कि बलोचिस्तान व बलोच विषय पर उन्होंने 4 वर्ष तक शोध के उपरांत कई आलेख लिखे और यह पुस्तक पूर्ण की है। उन्होंने कहा कि हमारी पीढ़ी के भारतीय भाग्यशाली है जिन्होंने एक स्वतंत्र देश में जन्म लिया है। भारत मानव अधिकारों का सम्मान करता है और एक निष्पक्ष संविधान द्वारा शासित है। दुनिया के सबसे बड़े लोकतंत्र के नागरिक के रूप में हमने अपने संविधान से सीखा है कि हमें हर उस चीज़ के खिलाफ खड़ा होना चाहिए जो असंवैधानिक, अनैतिक, अन्यायपूर्ण और असमान हो। एक राजनीतिक कार्यकर्ता के रूप में मैंने अपने आसपास हो रहे अन्याय और असंवैधानिक मुद्दों के खिलाफ आवाज़ उठाने की पूरी कोशिश करता हूं। मैं कतार में खड़े आखिरी आदमी को न्याय मिलने तक अपनी आवाज़ उठाना अपना कर्तव्य मानता हूं। ठीक इसी तरह से इस दुनिया के एक जिम्मेदार नागरिक के रूप में विश्व के हर कोने में दर्द और दुख में जी रहे लोगों के प्रति हमारी जिम्मेदारी बनती है। इस पुस्तक व शोध पत्र के माध्यम से मैं बलूच लोगों के प्रति अपनी संवेदनशीलता व्यक्त करने का प्रयास कर रहा हूं, जो मेरे गृह नगर से लगभग 350 किलोमीटर दूर है। हमारे पड़ोसी देश पाकिस्तान के दमन और दमन के तहत दर्दनाक परिस्थितियों में रह रहे। राठौड़ ने बताया कि वह बलोचिस्तान क्षेत्र व वहां रह रहे लोगों पर पाकिस्तान की सरकार व फौज की दमनकारी नीतियों को उजागर करने व बलोच लोगों के निरंतर 7 दशकों से चले आ रहे संघर्ष को विश्व के सामने लाने के प्रयास करते रहेंगे। उन्हें मिले इस सम्मान से उनके इन प्रयासों को और अधिक सफलता और बढ़ावा मिलेगा। राठौड़ अंतर्राष्ट्रीय व रक्षा मामलों के अधिकारी विशेषज्ञ के रूप में विभिन्न समाचार पत्रों में निरंतर आलेख लिखते रहे हैं। जागरूक टीवी के बाड़मेर से ठाकुर मेघवाल की रिपोर्ट।